मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रू माना जाता है जिस मनुष्य के अंदर इन साथ में से एक भी बात होती है उसे हमेशा ही दुख और परिशानियों का सामना करना पड़ता है जितनी जल्दी हो सके इन साथ बातों को छोड़ देना चाहिए नमबर एक अतिधिक प्रेम किसी भी बात की अतिब बुरी होती है किसी से भी अजसे ज्यादा प्यार करना भी गलत होता है इस वजह से कई बार मनुष्य अधर्म तक कर जाता है इसलिए किसी से भी अजसे ज्यादा प्रेम नहीं करना चाहिए नमबर दो लालच लालची इनसान अपने फाइदे के लिए किसी के साथ भी दोखा कर सकता है ऐसे लोग धर्म अधर्म के बारे में नहीं सोचते इसलिए हर किसी को लोग लालच से दूर ही रहना चाहिए नमबर तीन एहनकार एहनकार के कारण इंसान कभी दूसरों की सलाह नहीं मानता और अपनी गल्दी स्वीकार नहीं करता ऐसा व्यक्ति अपनी परिवार और दोस्तों को कश्च पहुंचाने वाला होता है इसलिए एहनकार को मनुश्य का शत्रू कहा गया है नमबर 4 काम जब किसी पर काम भारना हावी हो जाती है तो वैस सही गलत सब भूजाता है कामी व्यक्ति अपनी इच्षा पूरी करने के लिए किसी के भी साथ पुरा व्यवहार कर सकता है इसलिए काम भारना को हमिशा कादू में रखना चाहिए नम्बूर पांच मुह, किसी से भी अत्यदिक मुह बर्बादी का कारण बनता है, बहुत ज्यादा लगाव होने पर व्यक्ती सही गलत का फैसला नहीं कर पाता, जिसकी वजह से कई बार नुकसान का भी सामना करना पड़ जाता है, नम्बर च्छे, गुसा, गुसे में मनुश बुरे किसी का भी होश नहीं रहता है, नशे की हालत में मनुश्य नकी सिर्फ दूसरों का बाल की अपना भी नुकसान कर लेता है, इसलिए इसे मनुश्य का सबसे बड़ा शत्रू माना गया है, इस वीडियो में इतना ही हमारी और भी आश्चरे जनक अप्थुत, इवं र बब़ाद किसी का भी हमारी आश्चरे इस वीडियो में इसलिए कब है।